हेलो बच्चों, क्या हाल चाल है? सब बढ़िया है ना? तो देखो आज का पढ़ाई शुरू कर रहे हैं हम, सब बच्चे ध्यान से देखेंगे। Class eleventh unit number first video number nine, और आज का हमारा टॉपिक है द्रव्यमान प्रतिशत या mass percentage, W upon capital W। तो सबसे पहले द्रव्यमान प्रतिशत या मास परसेंटेज की डेफिनेशन देखते हैं। पता चल रहा है प्रतिशत या परसेंटेज से आपको पता चल रहा होगा कि हम जो भी बात करेंगे हंड्रेड में बात करेंगे, क्योंकि परसेंटेज है तो बात की जाएगी सौ में या हंड्रेड में। तो देखो डेफिनेशन देखो, किसी विलयन के सौ ग्राम में उपस्थित विलेय की ग्राम में मात्रा को द्रव्यमान प्रतिशत कहते हैं। किसी विलयन के सौ ग्राम में उपस्थित विलेय की ग्राम में मात्रा को द्रव्यमान प्रतिशत कहते हैं। तो आपके पास कोई भी विलयन है, उस विलयन का कितने ग्राम होना चाहिए? सौ ग्राम। और सौ ग्राम विलयन में आपको यूं देखना है कि कितने ग्राम विलेय घुला हुआ है। ठीक है, चलो देखते हैं। ये जो फार्मूला लिखा हुआ है बहुत इंपॉर्टेंट फार्मूला है, द्रव्यमान प्रतिशत या वेट परसेंटेज कह दो या मास परसेंटेज कह दो। देखो एक बात आप ये भी ध्यान रखेंगे कि द्रव्यमान और भार फिजिक्स में तो होते हैं दोनों अलग अलग, केमिस्ट्री में आप चाहे द्रव्यमान कह दो या भार कह दो एक ही बात है, ये दोनों चीजें अलग अलग नहीं होती हैं केमिस्ट्री में। ठीक है, फिजिक्स में आप बात करते हो गुरुत्व त्वरण की, जी की, ठीक है, सेंटर जो आप बात करोगे उसमें तो गुरुत्व त्वरण की बात करोगे, इसलिए वहां द्रव्यमान और भार अलग अलग है। केमिस्ट्री में आप द्रव्यमान कह दो या भार कह दो एक ही बात है। देखो जरा ध्यान से, ये फार्मूला है, द्रव्यमान प्रतिशत बराबर विलेय का भार ग्राम में बटे विलयन का भार ग्राम में गुणा सौ, या स्मॉल डब्ल्यू यानी कि विलेय का भार और कैपिटल डब्ल्यू टी का मतलब पूरे विलयन का भार मल्टीप्लाइड बाय हंड्रेड। तो आपको विलेय का भार तो ऊपर लिखना है, विलयन का भार लिखना है नीचे, और गुणा करनी है सौ से। सौ से गुणा इसलिए करनी है क्योंकि हम परसेंटेज ले रहे हैं द्रव्यमान प्रतिशत या भार प्रतिशत। तो देखो जरा एक क्वेश्चन दे रखा हमने यहाँ, एक क्वेश्चन है, पांच ग्राम N A C L को पचास ग्राम विलयन में घोला गया तो प्राप्त विलयन का द्रव्यमान प्रतिशत ज्ञात कीजिए। तो इस क्वेश्चन को, ये दो सिंपल से क्वेश्चन लिए, इन्हें करने से पहले आपको एक बात ध्यान रखनी है कि आपको यूं देखना है कि सौ ग्राम विलयन में कितने ग्राम विलेय घुला हुआ है। ठीक है, सौ ग्राम सॉल्यूशन में कितने ग्राम सॉल्यूट घुला हुआ है, और ये फार्मूला लगाना है हमें सिंपल सा। देखो क्वेश्चन, पांच ग्राम N A C L को पचास ग्राम विलयन में घोला गया तो प्राप्त विलयन का द्रव्यमान प्रतिशत ज्ञात कीजिए। तो पांच ग्राम N A C L, N A C L क्या होगा? विलेय होगा, विलेय। तो हम लिखेंगे विलेय का भार, विलेय का भार लिख दो या द्रव्यमान लिख दो, एक ही बात है। विलेय का भार कितना है? पांच ग्राम।
ठीक है, एक बात यह ध्यान रखनी है आपको कि विलेय के भार को आप स्मॉल डब्ल्यू से लिख सकते हो। विलेय के भार को स्मॉल डब्ल्यू हमने लिख लिया, कितना है पांच ग्राम। और दूसरा दे रखा पचास ग्राम विलयन में, तो हम लिखेंगे विलयन का भार, विलयन का भार, इसे लिख रहा हूं मैं कैपिटल डब्ल्यू से, कैपिटल डब्ल्यू टी लिख दो या कैपिटल डब्ल्यू, कितना है पचास ग्राम। और हमें क्या बताना है, द्रव्यमान प्रतिशत। तो यदि आपको द्रव्यमान प्रतिशत यानी मास परसेंटेज या वेट परसेंटेज निकालना है तो उसके लिए फार्मूला लगा दो आप। द्रव्यमान प्रतिशत का फार्मूला, विलेय का भार बटे विलयन का भार मल्टीप्लाइड बाय हंड्रेड। अब यूं देखो आप, विलेय का भार कितना है, विलेय का भार कितना है पांच ग्राम, और विलयन का भार कितना है पचास ग्राम मल्टीप्लाइड बाय हंड्रेड। तो ये किस तरह कटेगा, पचास दूनी सौ और ये हो गया पांच दूनी दस, तो हमारे पास दस परसेंट आया डब्ल्यू अपॉन डब्ल्यू। तो ये हमारा आंसर है। ठीक है, समझ में आया ना आपके? तो ये सिंपल सा क्वेश्चन ऐसा ही आ सकता है, इससे ज्यादा कॉम्प्लेक्स या मुश्किल क्वेश्चन हमारा नहीं आ सकता इस टॉपिक में। इसी तरीके का एक सिंपल सा क्वेश्चन और कर रहे हैं हम, ध्यान से देखो आप जरा। ये दूसरा क्वेश्चन है, बीस gram C six H twelve O six means glucose, बीस ग्राम ग्लूकोज को एक सौ अस्सी ग्राम एच टू ओ में घोला गया तो प्राप्त विलयन का द्रव्यमान प्रतिशत ज्ञात कीजिए। बीस ग्राम, तो मैं कहूंगा विलेय का भार, विलेय का भार स्मॉल डब्ल्यू कितना दे रखा है इन्होंने, बीस ग्राम, ये लिख लिया यहाँ बीस ग्राम। एक सौ अस्सी ग्राम जल में घोला गया, ये जल विलयन नहीं है, जल है विलायक, सॉल्वेंट। ठीक है, तो आप लिखोगे यहाँ विलायक का भार, विलायक का भार कैपिटल डब्ल्यू लिख लो। चलो, विलायक का भार कितना दे रखा, एक सौ अस्सी ग्राम। तो बेटे अब मुझे यूं बताओ कि विलयन का भार कैसे निकलेगा। विलयन का भार आप कह सकते हो डब्ल्यू टी, देखो डब्ल्यू टी कह दिया यहाँ। यदि विलयन के भार को यहाँ डब्ल्यू टी कह रहे हो तो फिर यहाँ भी डब्ल्यू टी कह दो आप, कभी कंफ्यूजन हो तो यहाँ भी डब्ल्यू टी कह दो। अब देखो विलयन का भार निकालने के लिए आप विलेय और विलायक को जोड़ दोगे ना, यानी कि आप बीस ग्राम तो ग्लूकोज है और एक सौ अस्सी ग्राम है पानी, तो कितना हो गए एक सौ अस्सी और बीस दो सौ ग्राम, तो विलयन का भार दो सौ ग्राम है। अब लगाओ आप फार्मूला, यदि आपको द्रव्यमान प्रतिशत निकालना है तो विलेय का भार ग्राम में बटे विलयन का भार ग्राम में मल्टीप्लाइड बाय हंड्रेड। विलेय का भार कितना है ग्राम में, विलेय का भार ग्राम में है बीस ग्राम और विलयन का भार कितना हुआ बेटे, देखो दो सौ ग्राम और मल्टीप्लाइड बाय हंड्रेड। तो मैं इसे ऐसे कैलकुलेट कर लूं क्या, देखो एक दो जीरो से दो जीरो कैंसिल होगी और ये दो से दो कट गया, तो कितना आया ये दस प्रतिशत, दस प्रतिशत small W upon capital W, ये हमारा आंसर आ गया। तो समझ में आया कुछ? आपको एक बात पता चली होगी कि कोई भी विलयन है उसके सौ ग्राम में आप यूं देखो कि विलय के कितने ग्राम घुले गए हैं। किसी विलयन के सौ ग्राम में उपस्थित विलय की ग्राम में मात्रा को द्रव्यमान प्रतिशत या भार प्रतिशत या मास परसेंटेज या वेट परसेंटेज कहते हैं। ठीक है, आज के लिए बस इतना ही पढ़ेंगे हम, और अगले वीडियो में हम डिस्कस करेंगे पी पी एम, पार्ट्स पर मिलियन। ठीक है, पार्ट्स पर मिलियन को अगले वीडियो में डिस्कस करेंगे। तब तक के लिए आप इतना ही पढ़ें। Thank you very much. आज के लिए बस इतना ही। Okay, bye.